चाइना के वुहांस सहर में जहां मिलता था सभी जानवरों का मांस। उसी सहर में पैदा हुआ एक ऐसा वाइरस जिसे कोई रोक ना पाया। नाम पड़ा गोरोना। यह वाइरस देखते ही देखते पुरी दुनिया में आग की तरह फैल गया। जब यह वाइरस देवों की भूमी भारत में फैलने लगा तो सभी भारतवासी परिशान हो गए। जैसा की कहा जाता है की समस्या में ही समधान होता है। इस बिमारी में ही ठिपा था इस बिमारी का फ़र्ष्ट एड कोई भी रोड पर ना निकले। फ़र्ष्ट एड तो पूरी दुनिया को मिल चुका था पर अब बारी थी इसका पर्मानेंट सोल्यूशन ढूनेगी। और जैसा की कहा जाता है की भारत एक देव भूमी है और यहां किसी भी बिमारी या महमारी का इलाज है। तो फिर देर क्या थी इसका इलाज भारत में भी कोई ढून न सका। तब एक आखरी उपाय ही बचा था लोग भगवान की पूजा पाठ में विलीन थे। समय चल रहा था नवरात्र का। लोग मा से वंदना करने लगे नवरात्र खत्म हो गए पर अभी तक इसका कोई अंत नहीं कर पाया था। पर नवरात्र के अंतिम दिन मा सेरावाली के कहने पर भगवान सिम्ध धरती पर एक खास भक्त के पास आए और उन्होंने कहा ए तुछ मनुष्य क्या तुझे इतना भी ग्यान नहीं कि अगर तुम प्रिकर्ती से खेलोगे प्रकर्ती को बरबात करोगे तो एक दिन तुमारा इस दुनिया से नामों निशान मिट जाएगा। हे भगवान हमें माफ कर दो हम इंसान अंदे हो गए थे हमें अंती मौका दे। फीक है इस बार तो मैं तुम्हें बचा लेता हूँ मासेरवाली के कहने पर परन्तु तुम सभी मनुष्य ये प्रणलो कि तुम प्रकर्ती को नुकसान नहीं पहुचाओगे जानवरों को मार कर नहीं खाओगे साधवीक भोजन करोगे मतलब तो मीट नहीं खाओगे तुम देश विदेश हर जगे फैला होगी भक्त सोचता है अरे मान लेता हूं यार एक बार सब कुछ पहले जैसा हो जाए बाकी बाद में देखा जाएगा भक्त बोलता है ठीक है भगवान मुझे मन्जूर है भगवान सिव कोरोना से बोलते हैं ए कोरोना चल अब यहां से चला सुधर जाएगा तू चल मेरे साथ अभी दुनिया का अंत नहीं आया है चल अप तू मुझे मजबूर मत कर कोरोना नहीं मानता तब अंत में भगवान सिव को गुस्सा आ जाता है और वो अपने तिर्शुल को धरती में गार देते हैं पूरी धरती कोरोना वायरस से मुक्ठ हो जाती है एक सप्ता बाद यार आज मुझे मीट खाने का बहुत मन कर रहा है ये इनसान ना कभी सुधरा है और ना ही कभी सुधरेगा एक दिन इस इनसान का बहुत बुरा अंत होगा